दोस्तों नमस्कार, आज फिर आपका स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं ग्लिसरीन soap, जो कि आपने पियर्स soap कभी यूज किया होगा या कभी देखा होगा, सेम टू सेम उसी टाइप का ट्रांसपेरेंट soap हम बनाने जा रहे हैं, जो कि नहाने के लिए अति उत्तम होता है और बहुत ही अच्छी इसकी क्वालिटी होती है और आंखों में इससे जलन भी नहीं होती। बच्चों को नहलाने के लिए सबसे अच्छा साबुन होता है और जिनको त्वचा के रोग होते हैं उनके लिए भी बहुत ही अच्छी चीज़ होती है। तो सबसे पहले हम लेते हैं soap base. soap base को एक कढ़ाई में डाल लेते हैं। soap base को हमें मेल्ट करना पड़ता है। तो इस वीडियो को आज पूरा देखना आप। इस वीडियो में हम आपको लागत, कमाई और इसका जो भी है वो सिस्टम, जितना सेटअप लगता है, कितना खर्चा लगता है, सब चीज़ आपको इस वीडियो में हम आपको आज समझा देंगे। तो हमने कढ़ाई में डाल लिया है soap base. तो soap base को हमें गर्म करना पड़ता है, इसलिए हमने कढ़ाई में डाला है और नीचे से हमने इसको गैस है वो ऑन कर दिया है। ये नॉर्मल, आप नॉर्मल से स्टार्टअप दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार रुपये से आप ये बिजनेस घर पे स्टार्ट कर सकते हैं। नॉर्मल सी कढ़ाई लगती है, दस किलो तक की आप कढ़ाई ले सकते हैं, छोटा गैस चूल्हा ले सकते हैं, छोटा सिलेंडर लगा सकते हैं। कोई भी ज़्यादा माथा पच्ची वाला काम नहीं है, बिल्कुल सिंपल काम है। देख लीजिए हमारा जो soap base है वो मेल्ट होना यानी कि पिघलना शुरू हो गया है। ये बिल्कुल ऑयल के जैसा हो जाएगा पिघल कर। इसको थोड़ी देर आपको पलटे से हिला देना है, ज़्यादा नहीं हिलाना है क्योंकि ज़्यादा हिलाने से इसमें झाग आ जाते हैं। तो ये लगभग हमारा मेल्ट हो चुका है। अभी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे हमारा कलर। आपको जो भी साबुन का कलर देना है वो कलर इसमें आप ऐड कर सकते हैं, क्योंकि अभी ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट बनेगी। तो हमने इसमें ऐड कर दिया है रेड कलर। हमें रेड कलर की साबुन बनानी है और इसमें आपको परफ्यूम भी ऐड कर देना है। आपको जो भी परफ्यूम ऐड करना है, जैसे रोज़ का या लेमन का, जो भी परफ्यूम है वो आपको इसमें ऐड कर देना है। परफ्यूम आपको मार्केट में हज़ार रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये लीटर तक मिल जाता है। तो हमने इसमें परफ्यूम और कलर ऐड कर दिया है। अभी ये थोड़ा सा मेल्ट और होगा तो पूरा का पूरा जो soap base है वो पिघल जाएगा। और हमने इसमें थोड़ा सा कलर और डाला है ताकि साबुन की जो कलर की क्वालिटी है वो बिल्कुल निखर के आए। और बहुत ही गजब का साबुन होता है दोस्तों, आपने कभी मार्केट में देखा होगा। और इसकी लागत कॉस्ट भी हम आपको इस वीडियो के आखिर में आपको बता देंगे और आपको ये भी बता देंगे कि रॉ मटेरियल इसका आपको कहाँ से मिलने वाला है। दोस्तों इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है कलर को और धीमी आंच पर इसको जो है गर्म करना है, ज़्यादा हीट नहीं देनी है इसको। तो अब ये लगभग हमारा रेडी हो गया है। इसको हम पूरा पिघलने के बाद बाहर निकाल लेंगे। जो soap मोल्ड आते हैं दोस्तों, रेडीमेड आते हैं soap मोल्ड, एक मोल्ड के अंदर हमें छः साबुन देखने को मिल जाते हैं, बन जाते हैं हमारे छः साबुन एक मोल्ड के अंदर। और मोल्ड आपको मार्केट में लगभग ढाई सौ रुपये का एक मोल्ड मिल जाता है, यानी ढाई सौ रुपये के एक मोल्ड में आपको छः साबुन बनाने बन जाते हैं। और मोल्ड है वो कभी ख़राब भी नहीं होता, वो सिलिकॉन का होता है बिल्कुल। तो अभी हमारे साबुन का जो कलर है वो सेट हो गया है।
ये बिल्कुल पूरा पिघल चुका है। हमने इसमें परफ्यूम भी डाल दिया है, कलर भी डाल दिया है। अभी हम इसको, ये जो मोल्ड आप देख रहे हैं, ये लगभग हमारे पास ग्यारह मोल्ड हैं, दो चकोर वाले हैं, बाकी राउंड वाले हैं। इनमें से हम अभी इन सभी मोल्ड के अंदर ये जो लाई बनी है हमारी, ये डाल देंगे। और ये लगभग आधे घंटे में, सर्दियों में आधे घंटे में जम जाता है और गर्मियों में एक घंटे में जम जाता है। तो हमने पूरा जो मोल्ड है वो भर लिए हैं। छः साबुन का एक मोल्ड होता है हमारा, तो एक साथ एक साथ हमारी छियासठ साबुन है वो बन जाएगी। वो बहुत ही सिंपल है, ये इसको आप घर पे कोई भी कर सकता है, महिलाएं पुरुष कोई भी हो वो आसानी से कर सकता है। छोटा बिजनेस है बिल्कुल और कमाई अच्छी है। तो अभी ये हमारे मोल्ड लगभग आधा घंटा हो गया है, ये बिल्कुल रेडी हो गई है हमारी साबुन। अब इसको करना कुछ नहीं है, बस इस तरीके से बाहर निकाल लेना है। जैसे हमारी फ्रिज के अंदर बर्फ़ जमती है, ठीक उसी प्रकार से ये बिल्कुल जम गया है मोल्ड के अंदर। ये मोल्ड कभी ख़राब ख़राब भी नहीं होते, ना ही फटते हैं। तो इनको फटाफट से हम बाहर निकाल लेंगे और बाहर निकालने के बाद इनकी पॉली पैकिंग कर देंगे ताकि ये आपस में चिपके ना और दिखने में अच्छी लगे। देखिए बिल्कुल भी आसान काम है, कोई भी ज़्यादा हार्ड काम नहीं है, बिल्कुल भी सिंपल काम है। अगर आपके पास ज़्यादा मोल्ड हो तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में एक साथ बड़ी कढ़ाई लेकर इसको ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकते हैं, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, हज़ार साबुन तक एक साथ बना सकते हैं। ये ये काम, इस साबुन बनाने का काम एक व्यक्ति भी कर सकता है। अगर कोई सिंगल व्यक्ति इस काम को करना चाहता है, कोई महिला पुरुष, वो आराम से इसको कर सकता है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, कोई फार्मूला इसमें नहीं लगता। और बहुत ही गजब का साबुन है और इसकी मार्केट आप डोर टू डोर या फिर होलसेल भी कर सकते हैं। ये देखिए हमारा साबुन बनकर रेडी है, हमने पॉली पैकिंग भी कर दी है, बिल्कुल भी सस्ते दामों का जो है जुगाड़ लगाया हुआ है। यहाँ पर हज़ार रुपये की हमने सीलिंग मशीन लगा रखी है और आपको ये पॉली भी अलग से मिल जाती है। हज़ार रुपये की सीलिंग मशीन आती है, वो आप लगा सकते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है साबुन हमारी। ये देखिए हमने दो कलर में इसको रेडी कर लिया है। ये देखिए अभी बनने के बाद का व्यू देखिए, हमने लगभग आज पचहत्तर के जी साबुन बनाया है। पचहत्तर के जी साबुन के अंदर हमें रेड कलर, येलो कलर और डार्क ग्रीन कलर हमने इसमें से बनाया है। अलग अलग परफ्यूम डाला है, लेमन, रोज़ और ग्रीन के अंदर हमने डाला है लेमन ग्रास। तो आप देख सकते हैं, ये देखिए बिल्कुल अलग अलग शेप के अंदर और अलग अलग डिज़ाइन। इसमें सोप मोल्ड के बहुत से डिज़ाइन आते हैं, आप किसी भी टाइप की साबुन बना सकते हैं, फूल टाइप, कोई भी टाइप का बना सकते हैं, फूल टाइप के भी मोल्ड आते हैं, बहुत ही आसान काम है। तो दोस्तों ये जो soap base है आपको मिल जाएगा दिल्ली से, आपको सौ रुपये के जी यानी हज़ार रुपये का सौ के जी मिल जाएगा। और इसके ऊपर जी एस टी है वो अठारह परसेंट लगती है और इसके ऊपर जो अन्य खर्चा आता है ट्रांसपोर्ट का।
वगैरह का, वो मिला के ये आपको पड़ जाता है घर पे आकर ग्यारह हज़ार नौ सौ रुपये के आसपास पड़ जाता है, या बारह हज़ार मान के चलिए, बारह हज़ार सौ रुपये मान के चलिए। और इस पर परफ्यूम वगैरह और कलर वगैरह डालकर ये साढ़े बारह हज़ार रुपये में सौ के जी तैयार हो जाता है, यानी एक सौ पच्चीस रुपये में एक किलो साबुन तैयार हो जाता है। अगर आप सौ ग्राम के साबुन बनाते हो या एक सौ पच्चीस ग्राम के भी साबुन बनाते हो तो एक सौ पच्चीस ग्राम के इसमें साबुन बन जाएंगे दस, और आपको कॉस्टिंग आई साढ़े बारह से तेरह रुपये की। और ये मार्केट में होलसेल में सेल हो जाता है आराम से बीस रुपये का, और रिटेल में सेल हो जाता है ये आराम से तीस रुपये का। दोस्तों वीडियो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें कमेंट करके आप ज़रूर बताएं वीडियो कैसा लगा। आप में से कमेंट करने वाले दस विजेता चुने जाएंगे, जिनको हम फ्री में एक के जी साबुन हम आपको फ्री में भेज देंगे, वो भी आपके एड्रेस पर बिना किसी कॉस्ट के। तो आप जल्दी से हमें कमेंट करें और अपना एड्रेस है वो हमें कमेंट करके बताएं, हम आपको जल्द से जल्द साबुन भेजने की कोशिश करेंगे।